Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 9 सॉल्व करेंगे 13.1 का। यहाँ पर देखो क्या बोला जा रहा कि a 5 metre 60 centimetre high vertical pole cast a shadow 3 metre 20 metre long. ठीक है, यानी कि एक हमारे पास इस साइज की पोल है वो इतना लंबा शैडो बना रही है। शैडो सभी का बनता है, अगर दिन का वक्त हो या रात में भी अगर लाइट पड़ती है तो शैडो सभी जानते हो, जिसको हम लोग परछाई भी बोलते हैं, छाया भी बोलते हैं। तो पोल है तो उसका भी शैडो बनेगा ही ज़मीन में, तो उसकी शैडो की जो लेंथ है वो अपने को इतनी दी गई है। Find at the same time, यानी उसी टाइम पे आप ये बताइए कि the length of the shadow cast by another pole 10 metre 50 centimetre high. यानी कि देखो क्या बोला था कि इतना लंबा अगर हमारे पास पोल है तो वो इतना हमारे पास शैडो बना रहा है, इसकी शैडो की हाइट इतनी है, तो अगर इतना हम लोग वहाँ पर यानी इस हाइट का अगर अपन वहाँ पर पोल लगा दें तो वो कितना उसका जो उसका शैडो बनेगा उसका लेंथ कितना होगा, ये अपने से यहाँ पर पूछा जा रहा है। ठीक है, उसके अलावा एक और चीज़ दिया गया है कि the height of a pole which cast a shadow 5 metre long, यानी कि आप ये भी बताइए कि अगर अपने को 5 मीटर क्या चाहिए, शैडो चाहिए, तो उसके लिए अपने को कितना लंबा पोल की जरूरत पड़ेगी। आइए मैं इसको थोड़ा सा आपको डायग्राम के थ्रू पहले कॉन्सेप्ट इसे क्लियर कर देता हूँ कि अपने से क्वेश्चन में बोला क्या जा रहा है, उसके बाद फिर हम लोग इसको आसानी से सॉल्व कर लेंगे। तो देखो थोड़ी देर के लिए मान लो आप कि ये हमारा क्या है, पोल है। ठीक है, ये पहला जो अपने को दिया था ना, कितना मीटर दिया था, 5 मीटर और 60 सेंटीमीटर दिया था। तो मान लो कि ये 5 मीटर 60 सेंटीमीटर का एक पोल है। अब इसका शैडो हमसे बोला जा रहा है कि इससे जब धूप यहाँ पर पड़ता है, जैसे यहाँ पर मान लो सूरज है हमारा, सूरज मामा इधर बन जाओ जल्दी से, ये देखो हमारा सूरज है, तो जब सूरज की रोशनी इसमें पड़ेगी तो शैडो तो इसके साइड में बनेगा ही, ये सभी जानते हैं। तो इसका जो शैडो बना वो 3 मीटर और 20 सेंटीमीटर का बना। एक चीज़ समझ में आया। उसके बाद हमसे बोला जा रहा है कि बताइए दूसरा शैडो कितना मीटर का बनेगा अगर हमारे पास पोल 10 मीटर और 50 सेंटीमीटर का हो तो, यानी कि अपने को दूसरा पोल का लेंथ दे दिया गया है। ठीक है, लेकिन उसका शैडो यहाँ पर नहीं बताया गया है। ठीक है, इसका शैडो अपने को पता करना है कि इसकी शैडो की लेंथ कितनी होगी। फिर एक और इसमें क्वेश्चन जोड़ा गया है, क्वेश्चन बोला गया है कि द हाइट ऑफ पोल बताइए which cast a shadow 50 metre long, sorry 5 metre long, यानी कि उस मतलब कि एक अब क्या बोल रहा है कि एक शैडो हमारा बना है जिसकी लेंथ जो है वो 5 मीटर है। यहाँ पर मैं एक शैडो बना देता हूँ, इसकी लेंथ 5 मीटर है। अब हमसे पूछ रहा है ना कि यहाँ पर जो पोल लगा हुआ है उसकी आप लेंथ बताइए कि ये जो हमारा पोल बनेगा यहाँ पर जिसका 5 मीटर हमारे पास शैडो बन रहा है, इस पोल का लेंथ कितना होगा। तो दो चीज़ें पूछ रही है, एक बार तो अपने शैडो पूछ रहा है और एक बार हमसे पोल की लेंथ पूछ रहा है। तो दोनों को हम लोग एक एक करके बनाएंगे। पहले ये वाला निकाल लेते हैं कि शैडो कितना होगा इस वाले पोल का, और उसके बाद फिर इस शैडो के पोल की जो लेंथ है वो निकालेंगे। आइए अब यहाँ पर इसको सॉल्व करते हैं। तो देखो सबसे पहले तो आप इस तरीके से लिख लेना कि हाइट ऑफ पोल कितनी दी गई है और उससे जो शैडो बन रहा है वो कितने का बन रहा है। इससे अपने को कॉन्सेप्ट क्लियर रहेगा ना, यहाँ पर सामने में अपने को दिखता जाएगा। तो यहाँ पर अपने को जो देखो क्या दिया था पहला वाला कि 5 मीटर और 60 सेंटीमीटर हाई है। तो देखो अगर मैं 5 मीटर और 60 सेंटीमीटर दोनों को अगर मैं क्या करूंगा, मीटर में कन्वर्ट कर दूंगा तो मेरा 5.6 आ जाएगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं 60 मीटर है तो वो डेसिमल के बाद आ जाएगा 60, और 60 है तो 0 को लिखा नहीं जाता है, तो केवल हम लोग 5.6 मीटर लिख सकते हैं। लेकिन ये आ गया हमारा डेसिमल में, और मैं बच्चों को डेसिमल लगा के कंफ्यूज नहीं करना चाहता हूँ। तो क्या करो आप, इसको पहले अभी सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर दो, और जब लास्ट में आंसर आएगा ना उसको मीटर में कन्वर्ट कर देना, वो ज़्यादा ईजी लगेगा। जैसे देखो 5 मीटर में 500 सेंटीमीटर हो जाएंगे, तो ये 500 और प्लस में ये 60, टोटल हो जाएगा हमारा 560 सेंटीमीटर। ये किसकी लेंथ हो गई, ये पोल की लेंथ हो गई। तो यहाँ पर मैं Direct लिख रहा हूँ ना 560, और ये जो हमारा, अब मैं जो भी हमारे लेंथ लिखूंगा अभी, हाइट लिखूं चाहे लेंथ लिखूं, ये सभी मैं सेंटीमीटर में लिख रहा हूँ। आप चाहो तो मीटर में लिख सकते हो, अगर आप डेसिमल से दिक्कत नहीं है आपको तो आप मीटर में भी लिख सकते हो। बाकी मैं बाकी बच्चे लोग को कंफ्यूजन हो जाता है डेसिमल में अगर लिख दूंगा तो, इसीलिए मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ, इसको सेंटीमीटर में लिख रहा हूँ, ठीक है। तो 560 सेंटीमीटर का अगर पोल रहेगा हमारे पास तो उसका शैडो 3 मीटर 20 सेंटीमीटर का बन रहा है। तो 3 मीटर यानी कि 300 और 20 मिला करके 320 हो जाएगा, यानी कि टोटल 320 सेंटीमीटर का इसका शैडो बना। अब दूसरा हमसे बोला गया था कि आ, क्या बोला गया था, आ, कहा गया find at the same time the length of the shadow cast by another pole 10 metre 50 centimetre high. यानी कि दूसरा वाला जो हमारे पास ये पोल है इसका लेंथ है 10 मीटर और 50 सेंटीमीटर, तो 10 है यानी कि 1000 हो जाएगा। 1 मीटर में 100 सेंटीमीटर होता है तो 10 मीटर में 1000 सेंटीमीटर और 50 मिला दो तो 1050 आ जाएगा। तो मैं यहाँ पर 1050 लिख देता हूँ। अब इसमें अपने को क्या बोला था कि ये जो हमारा लेंथ है ना शैडो का, ये पता कीजिए। तो ये हम लोग को पता है नहीं, तो हम लोग इसको मान लेते हैं थोड़ी देर के लिए एक्स, ठीक है, एक्स वाई मान करके सॉल्व करना पड़ेगा, तो इसको एक्स मान लो। तीसरा जो क्वेश्चन है उसको भी यहीं पर लिख ही लेते हैं अपन ना। तीसरा हमसे क्या बोला गया था कि the height of pole, pole की हाइट बताइए जिसका शैडो 5 मीटर का बन रहा हो। तो 5 मीटर यानी कितने सेंटीमीटर, 500 सेंटीमीटर। तो मैं यहाँ पर सेंटीमीटर में लिख देता हूँ इसको भी। तो 500 सेंटीमीटर का अगर हमारे पास शैडो है तो उसके पोल की लेंथ कितनी होगी ये पता नहीं है, तो इसको भी अपन क्या करते हैं वाई मान लेते हैं। अगर एक को एक्स मान लिया तो दूसरे को वाई मान लो। तो इस तरीके से हमारा एक टेबल टाइप से बन गया। अब हम लोग जो हमारा सिंपल मेथड है डिवाइड वाला मेथड, क्योंकि देखो ये हमारा कंटिन्यू प्रोपोर्शन में है कि जब हमारा पोल का हाइट बढ़ेगा तो उसका शैडो का भी हाइट बढ़ेगा, पोल का हाइट और बढ़ेगा तो शैडो का भी हाइट और ज़्यादा बढ़ेगा। तो इस तरीके से हमारा ये क्या जा रहा है, आ, क्या बोलते हैं उसको, कंटिन्यू प्रोपोर्शन में जा रहा है, जिसको अपन Direct प्रोपोर्शन के नाम से भी जानते हैं। तो यहाँ पर हमारा डिवाइड वाला मेथड लग जाएगा। कुछ इस तरीके से देखो डिवाइड वाला मेथड वर्क करता है, आप चाहो तो यहाँ पर लिख भी सकते हो it is in direct proportion. So हमारा 560 divide by 320 is equal to 1050 divide by x, ठीक है। पहले इतना हम लोग सॉल्व करेंगे, यानी यहाँ से अपन एक्स की वैल्यू निकालेंगे। केवल मेथड अगर आपको नहीं पता है तो आप इंट्रो वाला वीडियो देख सकते हो, वहाँ से भी समझ में आ जाएगा। और मैंने पिछले जितने भी वीडियो बनाए ना सब में यही मेथड बताया आपको। अब अपने को एक्स की वैल्यू चाहिए, एक्स को इधर ले आओ, तो ये हो जाएगा हमारा 560 मल्टीप्लाई एक्स इक्वल टू उस साइड में 1050 मल्टीप्लाई 320। अब एक्स की वैल्यू चाहिए तो इसको इधर ट्रांसफर कर दो, एक्स इक्वल टू हो जाएगा One thousand fifty multiply three twenty divide by में फाइव सिक्सटी। जीरो से पहले तो मैं यहाँ पर जीरो कट कर देता हूँ। और कौन कौन कट हो रहा है भाई, सेवन से ये दो मेरे कट हो रहे हैं, सेवन एट देखो फिफ्टी सिक्स हो जाएगा, यहाँ सेवन वन जा सेवन हो गया, टेन में से सेवन कट हुआ बचा थ्री, वो आगे जाकर इसको थर्टी फाइव बना देगा, तो सेवन फाइव जो मेरा थर्टी फाइव भी हो जाएगा, ठीक है। और ये जीरो जो बचा हुआ है इसको यहाँ पर उतार लेते हैं। अब क्या हो रहा है, ये देखो ये दोनों मेरा कट हो रहा है, एट वन जा एट हो जाएगा और एट फोर जा हमारा थर्टी टू होता है। तो ये पूरा पर कट हो गया। तो यहाँ मेरा वन हंड्रेड फिफ्टी मल्टीप्लाई फोर आया, तो फिफ्टीन फोर जा कितना होता है, सिक्सटी होता है। तो यहाँ पर पहले सिक्सटी लिखता हूँ, उसके बाद ये जीरो उतार देता हूँ, यानी सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर हमारा आंसर आ रहा है। ये सब क्योंकि मैंने शुरू में ही सेंटीमीटर में कन्वर्ट कर लिया था। मैंने क्या बोला था कि अगर डेसिमल रहेगा तो उसमें आपको टाइम लग सकता है, आप गलत कर सकते हो डेसिमल वाले में, लेकिन अब इसमें कोई गलती नहीं हुआ, सिक्स हंड्रेड सेंटीमीटर आ गया। अब इसको मीटर में कन्वर्ट कर दो तो एक्स इक्वल टू हो जाएगा आपका सिक्स हंड्रेड, देखो सेंटीमीटर है तो हम लोग जानते हैं वन मीटर में वन हंड्रेड सेंटीमीटर होता है, तो ये हो जाएगा हमारा सिक्स मीटर सिंपल। यहाँ पर आप सिक्स हंड्रेड को हंड्रेड से डिवाइड दे दो तो आपका जीरो से जीरो कट जाएंगे, सिक्स बाई वन आ जाएगा, जिसको अपन सिक्स बोलते हैं, यानी कि हमारा जो मीटर में से निकलेगा वो सिक्स मीटर निकलेगा। तो इस तरीके से आप बाद में क्या करना, मीटर में करना, पहले आप इस तरीके से सेंटीमीटर में सॉल्व कर लेना। इसका मतलब क्या हुआ कि जो पहला वाला हमारा शैडो बनेगा ना वो सिक्स मीटर का बनेगा। अब दूसरा वाला एक शैडो जो है वो हमारा फाइव मीटर का बन रहा है, है ना। यहाँ पर हमने क्या किया था, इसको हमने सेंटीमीटर में कन्वर्ट किया है, इसीलिए फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर कर दिया था। तो ये हमारा फाइव हंड्रेड सेंटीमीटर बन रहा है। तो अब अपने को इसकी पोल की लेंथ पता करनी है, तो चलो इसको कैसे करेंगे, सेम यही तरीका है हमारे पास। इस बार हम लोग लिखेंगे five hundred sixty divide by three hundred twenty equal के उस साइड में। अब यहाँ पर हमारे पास y है तो इधर y कर दो, ठीक है, और डिवाइड बाई में फाइव हंड्रेड कर दो। देखो यहाँ से ये वाला मैंने उतारा है, y divide में फाइव हंड्रेड, इधर से five sixty divide by three twenty. अब इसको आपको सॉल्व करना है, y की वैल्यू चाहिए तो इसको इधर ट्रांसफर कर दो, ये हो जाएगा मेरा फाइव सिक्सटी मल्टीप्लाई में फाइव हंड्रेड डिवाइड बाई में थ्री ट्वेंटी। ये मेरा जीरो से पहले तो जीरो कट होता है, उसके बाद और कौन सा कट हो रहा है, ये कट हो रहा है एट फोर जा मेरा थर्टी टू और एट सेवन जा मेरा फिफ्टी सिक्स, और ये जीरो यहाँ पर फिर से उतर गया। ये दोनों मेरे टू से कट हो रहे हैं, देखो टू के टेबल में आता है मेरा ना, आ, कितने टाइम पे आता है, टू टू जा फोर, और ऊपर टू के टेबल में ट्वेंटी फाइव टाइम पढ़ूंगा तो मेरा फिफ्टी आ जाएगा। उसी तरीके से ये दोनों भी टू से मेरे कट हो जाएंगे, टू वन जा टू हो जाएगा और टू का टेबल थर्टी फाइव टाइम मैं पढ़ूंगा तो मेरा सेवेंटी आ जाएगा। थर्टी फाइव का आधा सेवन थर्टी सॉरी सेवेंटी का आधा थर्टी फाइव होता है, तो टू से आप डिवाइड दोगे तो उतना ही आएगा। नीचे हमारा पूरा साफ हो गया, ऊपर थर्टी फाइव मल्टी और इक्वल की साइड में मेरे पास वाई बचा हुआ था ना ये वाला, तो इधर हम लोग केवल इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है। चलिए साइड में जल्दी से मल्टीप्लाई कर लेते हैं। Thirty five multiply twenty five, five five जा ट्वेंटी फाइव, कैरी हो गया टू, फिफ्टीन और टू सेवनटीन, टू फाइव जा टेन का जीरो, कैरी हो गया वन, टू थ्री जा सिक्स और वन सेवन, तो ये हो जाएगा मेरा फाइव, ये हो गया मेरा सेवन, सेवन और वन एट। तो टोटल यहाँ पर मेरा कितना निकल गया, eight hundred seventy five centimetre equal to Y, यानी कि जो दूसरा वाला हमारा पोल रहेगा उसका हमको लेंथ जो निकलेगा ना वो एट हंड्रेड सेवेंटी फाइव सेंटीमीटर निकलेगा। तो एट हंड्रेड है यानी कि एट मीटर हो गया और ये सेवेंटी फाइव मेरा सेंटीमीटर हो गया। तो अब इसको आप उस तरीके से लिख लो, एट मीटर 75 centimetre equal to Y. ये हो गया आपका दोनों आंसर कंप्लीट। I hope आपको दोनों क्वेश्चन बहुत अच्छे से समझ में आ गया होगा। सिंपल से क्वेश्चन थे, बेसिक कॉन्सेप्ट अगर आपको समझ में आ जाएगा तो आपको दोनों समझ में आ जाएंगे। अब मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। यहाँ पर जो लास्ट क्वेश्चन है ना, क्वेश्चन नंबर 10, उसे भी मैं आपको इसी तरीके से सिंपल मेथड में समझा दूंगा। Thank you for watching.